हाय फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे, बहुत ज़्यादा न्यूज़ वायरल हो रहा है कि जो व्यक्ति कोविशील्ड जो कोविड का वैक्सीन है वो लगाया है उसका हार्ट अटैक आ रहा है, ब्रेन स्ट्रोक हो रहा है या किसी व्यक्ति का डेथ हो रहा हो जा रहा है। तो उसके बारे में आज हम बात करेंगे, क्या ये सच है या गलत है। तो उस टाइम क्या हुआ था कि जो एस्ट्राजेनेका एक कंपनी थी जो कि कोविड का वैक्सीन बनाया था, उस टाइम चाहते थे कि हर लोग कोविड का वैक्सीन बनाएं, कैसे कोविड को ठीक करें। तो उस टाइम एस्ट्राजेनेका जो था वो कोविड का वैक्सीन बनाया था। उसी का फार्मूला लेकर सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो कोविशील्ड का वैक्सीन बनाया था। तो गाइस उस टाइम गलती क्या हुआ कि जब भी कोई वैक्सीन बनता है तो उसको मिनिमम पाँच से दस साल उसको टेस्ट किया जाता है, उसके बाद ही उसको अलाउ किया जाता है। लेकिन कोविड के टाइम इतना ज़्यादा मतलब कि लोगों का डेथ हो रहा था, उसके वजह से जो टेस्ट है उसको ठीक से नहीं कर पाए। एक दो महीने में जो कोविड का वैक्सीन है उसको रिलीज कर दिया गया, उसके वजह से अभी यह सब प्रॉब्लम दिखाई दे रहा है। लेकिन आज तक कभी भी कोई भी वैक्सीन बनता है तो उसको मिनिमम पाँच से दस साल पहले चेक किया जाता है, उसके बाद ही लोगों में लगाया जाता है। तो बात करते हैं जो कोविशील्ड इंजेक्शन है, वैक्सीन है, उसको लगाने के बाद अभी क्या साइड इफेक्ट दिखा रहा है, पेशेंट को क्या दिक्कत हो रहा है। तो अभी टी टी एस का प्रॉब्लम हो रहा है। इसका फुल फॉर्म होता है थ्रोम्बोसिस विथ थ्रोम्बोसाइटोपिनिया सिंड्रोम। तो ये डिजीज अभी लोग में हो रहा है। तो अभी आप देखे होंगे कि अभी जो हार्ट अटैक का संभावना है, जो हार्ट अटैक है वो बहुत ज़्यादा हमारे देश में बढ़ गया है। बहुत ज़्यादा यंग एज के लोगों में भी हार्ट अटैक हो रहा है, जैसे कि थर्टी फोर्टी ईयर के लोगों में भी हार्ट अटैक का जो समस्या है वो बहुत ज़्यादा देखा जा रहा है। तो फ्रेंड्स ये जो कोविशील्ड वैक्सीन है उसके वजह से जो हार्ट अटैक का रिस्क है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और साथ ही ब्रेन स्ट्रोक का रिस्क बढ़ गया है। व्यक्ति को हार्ट अटैक हो सकता है, साथ ही ब्रेन स्ट्रोक हो सकता है। यह सभी कोविशील्ड का साइड इफेक्ट है। तो अभी जो एस्ट्राजेनेका है वो भी मान रहा है कि उनका गलती है, वो ठीक से जो वैक्सीन है उसको चेक नहीं किए हैं, उसके वजह से साइड इफेक्ट दिखा रहा है। तो वो खुद भी जो कंपनी है वो जो मैन्युफैक्चर किया है वो खुद भी मान रहा है कि वैक्सीन के वजह से ये सब दिक्कत हो रहा है। तो बात कर लेते हैं टी टी एस क्या होता है, कैसे होता है, बात कर लेते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है थ्रोम्बोसिस विथ साइटोपिनिया सिंड्रोम। इसमें क्या होता है कि ब्लड का जो क्लॉट है वो बनने लगता है, आपका जो ब्लड है उसमें क्लॉट बन जाएगा, उसके वजह से आपको हार्ट अटैक आ सकता है। हार्ट अटैक का जो रिस्क है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है।
और थ्रोम्बोसाइटोपिनिया में क्या होता है कि व्यक्ति का जो प्लेटलेट्स काउंट है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है, उसके वजह से व्यक्ति को जो ब्रेन स्ट्रोक का खतरा है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, व्यक्ति को ब्रेन स्ट्रोक होने का बहुत ज़्यादा चांस होता है। तो नेक्स्ट बात करेंगे, यह सब अगर आपको होता है तो क्या सिम्टम दिखाई देता है, क्या साइन एंड सिम्टम दिखाई देता है, आप कैसे पता कर सकते हैं और आप कैसे तुरंत हॉस्पिटल जा सकते हैं। तो बात करते हैं, अगर आपके छाती में दर्द होता है, लेफ्ट साइड के चेस्ट में अगर आपको पेन होता है तो आप तुरंत हॉस्पिटल जाएं। साथ ही अगर आपके लेफ्ट साइड में पेन हो रहा है, साथ ही श्वास लेने में दिक्कत हो रहा है तो उस टाइम भी आप तुरंत हॉस्पिटल जाएं, देरी मत करें। साथ ही आपका अगर ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, सिर में दर्द हो रहा है, नोजिया वोमिटिंग हो रहा है, तो उस तरह का जब सिम्टम दिखाई देता है व्यक्ति को ब्रेन स्ट्रोक हो सकता है। और अगर हार्ट अटैक का चांस में आपको चेस्ट में पेन होगा, श्वास लेने में दिक्कत, आपका सिर चकराएगा, तो यह सब सिम्टम दिखाई देने से आप देरी मत करें, तुरंत हॉस्पिटल में जाएं, दिखा डॉक्टर को दिखाएं। कभी भी इस तरह का जो प्रॉब्लम है कभी भी इग्नोर ना करें, डॉक्टर के संपर्क में रहें। वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि उनको भी यह सब जानकारी पता होना चाहिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.